देश भर में लोकसभा चुनाव का आगाज है और सभी पार्टियों की कोशिश है कि हर मुद्दे को राजनीति से जोड़ा जाए और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ बीजेपी से RP Singh मौजूद हैं। सर, सबसे पहला सवाल मेरा ये है कि पुंछ में जो एयरफोर्स की कॉन्वॉय पर हमला हुआ उस पर पंजाब कांग्रेस चीफ राजा वड़िंग ने बयान दिया। उन्होंने कहा कि बीजेपी यानी ये जो सैफरन पार्टी है ये कुछ भी कर सकती है क्योंकि चुनाव हैं इस वक्त।
देखिए, उनके पूर्व के मुख्यमंत्री चन्नी जी ने पहले कहा स्टंट, अब वह प्रश्न उठा रहे हैं। दिखता है कि ये जो देश के जवान हमारे शहीद होते हैं, लड़ाई लड़ते हैं आतंकवाद के खिलाफ, ये उनका उपहास उड़ा रहे हैं। सच ये है कि ये सबके सब लोग पाकिस्तान को क्लीन चिट देते हैं। हमला पाकिस्तान की तरफ से होता है, हमारे जवान जवाब देते हैं, उसमें हमारे जवान शहीद भी होते हैं। ये सारे देश को जानकारी, परंतु ये पाकिस्तान को क्लीन चिट कर क्लीन चिट इसलिए देते हैं क्योंकि वहाँ से सपोर्ट सीख करते हैं। वहाँ के जो चौधरी फवाद हैं, उन्होंने अभी हाल में स्टेटमेंट दिया कि राहुल गांधी ऑन फायर, राहुल गांधी के समर्थन में स्टेटमेंट दिया। तो इनको तो वापस जवाब देना ही, इनको तो क्लीन चिट देनी है पाकिस्तान को। असल में क्या कि मिली जुली मामला है, ये सबके सब सिर्फ मुसलमानों के वोट के नज़र रखते हुए इस प्रकार की बयानबाजी करते हैं और देश के जवानों की शहादत का उपहास उड़ाते हैं।
सर, उन्होंने ये जो पूरी बातचीत की इसकी कंटिन्यूएशन में ये भी कहा कि पुलवामा में जो अटैक हुआ था उस पर सत्यपाल मलिक जो एलजी थे उन्होंने जो एलिगेशंस लगाए उस पर भी बीजेपी ने जवाब नहीं दिया।
देखिए, सत्यपाल मलिक गवर्नर थे और कितने हास्यप्रद बात करते हैं कि उन्होंने प्रधानमंत्री जी से चाय की दुकान पर बात करी, तो वो सबका सब राजनीति से प्रेरित उनका बयान था, क्योंकि वह गवर्नर नहीं रहे थे और वह एक पॉलिटिकल दल का समर्थन कर रहे हैं, वह एक हमारी पार्टी का विरोध कर रहे हैं, इसलिए इस प्रकार की बयानबाजी सत्यपाल मलिक कर रहे हैं। परंतु जो मूल बात है, ये सबके सब जब देश के सेना के शौर्य पर प्रश्न उठाते हैं और हमारी शहादत पर प्रश्न उठाते हैं, तो ये पाकिस्तान को क्लीन चिट देते हैं, ये मौका देते हैं पाकिस्तान को कि पाकिस्तान उसका उपयोग कर, करे। अगर याद हो, जब तीन सौ सत्तर हटाया गया तो उसके अगले दिन राहुल गांधी ने बयान दिया। राहुल गांधी ने कहा कि कश्मीर में आगजनी होगी, कश्मीर में कत्लो गैरत हो रहा है, और उसी बयान को इमरान खान ने यूएन में इस्तेमाल किया। तो ये सबके सब मिली भगत है इनकी, पाकिस्तान के साथ मिली भगत है, और इसलिए इस प्रकार की बयानबाजी करते हैं। और ये इसलिए क्योंकि पाकिस्तान के जो नेता हैं, जो डीप स्टेट भी है, वह ओपनली कह रही है कि वह चाहती है कि राहुल गांधी इस देश के अंदर प्रधानमंत्री बने।
बहुत शुक्रिया सर आपका हमसे बात करने के लिए। तो आप सुन रहे थे बीजेपी से RP Singh को और इनका कहना है कि ये बयानबाजी इसलिए हो रही है क्योंकि कांग्रेस की कोशिश है पाकिस्तान को क्लीन चिट देने की और लोकसभा चुनाव में वोट्स को पोलराइज करने की। कैमरा पर्सन अनिल राणा के साथ मैं रिया जातुष्करन, ABP News, दिल्ली।